नमस्कार, मैं हूं सुनील और आप इस समय देख रहे हैं अपना खास कार्यक्रम एजुकेशन & जॉब बुलेटिन यानी बिहार शिक्षा समाचार। आज है 24 नवंबर 2024, दिन रविवार। आइए जानते हैं बिहार शिक्षा विभाग की बड़ी खबरों। आपको बता दें कि बिहार के शिक्षा अपर मुख्य सचिव, शिक्षा विभाग के अपर मुख्य सचिव एसीएस डॉक्टर एस सिद्धांत ने सिद्धार्थ साहब ने एक और बड़ा ऐलान कर दिया है कि 1 दिसंबर 2024 से शिक्षकों को आगमन के साथ साथ जाते वक्त, यानी कि आते आने के साथ साथ जाने के वक्त भी आपको सेल्फी के साथ इस शिक्षा कोष पर अपनी उपस्थिति बनानी होगी और स्कूल छोड़नी होगी। यह बड़ा ऐलान हुआ है और शिक्षकों को यह आदेश दिया गया है। यह कार्य जो है 1 दिसंबर 2024 से शुरू होगा। वहीं बीते दिन एक और आदेश सिद्धार्थ साहब ने दिया था, शिक्षा विभाग से पत्र निकाला गया था स्कूल टाइमिंग को लेकर। वह स्कूल टाइमिंग 1 दिसंबर 2024 से ही लागू होगी। 9:30 बजे से 4 बजे तक टाइमिंग किया गया, वो भी ठंड के मद्देनजर। और अभी कुहासे गिरनी बाकी है, अब क्या होगा। हालांकि स्कूल टाइमिंग में शिक्षकों को 1 घंटा की राहत मिली है, 1 घंटा पहले और 1 घंटा बाद में। आकर रुक गई बात फिर ट्रांसफर को लेकर। पुरानी ट्रांसफर पोस्टिंग पॉलिसी को शिक्षा मंत्री ने रद्द कर दिया और मुख्यमंत्री ने कह दिया कि जो जहां है वहीं राजकर्मी बन गए। लेकिन सिद्धार्थ साहब ने फिर एक बात अटका दी। उन्होंने कहा कि एक पत्र निकलेगा, उस, उस पत्र में डेट होगा, उस डेट से आप राजकर्मी बनेंगे। दो अर्धी बात। वहीं दूसरे दिन ही फिर से नई ट्रांसफर नीति एक पत्र के माध्यम से गाइडलाइन के रूप में जारी कर दिया गया। उदारता दिखाई गई, लेकिन उसमें भी कई उलझने शिक्षक बता रहे हैं। आखिर किसके लिए ट्रांसफर है? 7 कैटेगरियों में बांटा गया है ट्रांसफर को। जनरल ऐच्छिक ट्रांसफर की अगर बात करें तो इसमें वर्तमान के विद्यालय से ऐच्छिक तबादला वाले विद्यालय की दूरी बतानी है। हालांकि इसको ऐच्छिक ही रहने दिया जाता, प्रीफरेंस जिसको देना था देते, आरक्षण जिनको देना था देते। मात्र एक ही था कि आप अपना ऑप्शन बताइए जहां इच्छा चाहिए। इतनी जल्दीबाजी लेटर निकालने का क्या है मंशा? क्या फिर से अटक सकती है, भटक सकती है ट्रांसफर?
क्या विभाग फिर चाहती है कि कोई शिक्षक कोर्ट जाए और फिर से इसको स्थगन कर दिया जाए और चुपचाप से हम हाथ पर हाथ धर कर बैठ जाए? अभी भी हमें सस्पेंस लगता है कि तबादला नियोजित शिक्षकों को खासकर होगा, उम्मीद तो कम लगता है, लेकिन हो जाए, ईश्वर की कृपा हो, खुदा गॉड कृपा हो, कोई दिक्कतें नहीं हो, क्योंकि बहुत सारे शिक्षकों को, गुरुजनों को दिक्कत तो है, वह भी एक दो दिन से नहीं, साल दो साल से नहीं, लगभग दस सालों से। बीपीएससी से बहाल शिक्षकों को भी दिक्कत है, लेकिन उन्हें अभी साल भर आए हुए भी नहीं हुआ है, तो उनकी दिक्कत जो दस साल से है उनकी ज्यादा है। खैर सबकी दिक्कत हो सुलभ हो जाए, भगवान करे, लेकिन यह नियम रोज अपडेट हो रहे हैं। बड़ी मंत्रणा भी चल रही है विभाग में और कई और फैसले आपको सोमवार को भी देखने के लिए मिल सकते हैं, जानने के लिए मिल सकते हैं, कार्य करने के लिए आदेश मिल सकता है। लेकिन एक बात और हम बता दें कि बिहार के नियोजित शिक्षकों को नए साल से पहले, नए साल के सौगात के रूप में बड़ी चीज मिलने जा रही है। यह जरूर याद रखिएगा कि मैंने आपसे कहा था। खैर खबर की ओर बात कर लेते हैं। अप्रैल मई की परीक्षा के लिए पंजीयन बीस तक एनआईओएस, राष्ट्रीय मुक्त विद्यालय शिक्षा संस्थान एनआईओएस ने इंटर व मैट्रिक के लिए सार्वजनिक परीक्षा के आवेदन फॉर्म भरने की तिथि जारी कर दी है। अप्रैल मई 2025 परीक्षा के लिए गुरुवार से प्रक्रिया शुरू हो गई है। स्ट्रीम एक व ब्लॉक एक में नामांकित शिक्षार्थी बिना विलंब शुल्क 20 दिसंबर तक पंजीयन व परीक्षा शुल्क जमा कर सकते हैं। इस परीक्षा में शामिल होने के लिए विद्यार्थी एक विषय में भी शामिल हो सकते हैं, वहीं इच्छा अनुसार पांच विषयों में भी वह परीक्षा दे सकते हैं। बिना विलंब शुल्क के तीन सौ रुपये प्रति विषय जमा करने होंगे। वहीं इंटर मैट्रिक के पचहत्तर मेधावी विद्यार्थी होंगे सम्मानित। डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद की जयंती पर तीन दिसंबर को मेधा दिवस का किया जाएगा आयोजन। एक लाख रुपए और लैपटॉप टॉपर्स को दिए जाएंगे। पचहत्तर मेधावी विद्यार्थियों को सम्मानित किया जाएगा। बता दें, बिहार विद्यालय परीक्षा समिति की ओर से मेधा दिवस समारोह 2024 का आयोजन 3 दिसंबर को डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद के जन्म जन्म दिवस के अवसर पर किया जाएगा। इस मौके पर इंटर और मैट्रिक वार्षिक परीक्षा 2024 के 75 मेधावी विद्यार्थियों को सम्मानित किया जाएगा। इसमें इंटर के तीनों संकाय में टॉप पांच में 24 विद्यार्थी तो मैट्रिक के टॉप 10 में इक्यावन विद्यार्थी शामिल है। इसमें इंटर में विज्ञान में टॉप छह में नौ, कॉमर्स में टॉप पांच में आठ व आर्ट्स में टॉप पांच में पांच विद्यार्थी शामिल है। मैट्रिक में राज्य भर में टॉप टेन में रहने वाले विद्यार्थियों तथा इंटर में तीनों संकाय में टॉप फाइव में रहने वाले विद्यार्थियों को समिति की ओर से पुरस्कृत किया जाएगा। इस मौके पर शिक्षा विभाग व बोर्ड के अधिकारी व पदाधिकारी मौजूद रहेंगे और विद्यार्थियों को भविष्य में आगे बढ़ने के लिए प्रोत्साहित करेंगे। बोर्ड ने कहा है कि इंटर और मैट्रिक वार्षिक परीक्षा 2024 के बेहतर संचालन में बेहतर योगदान देने वाले जिला पदाधिकारियों और जिला शिक्षा अधिकारियों को भी सम्मानित किया जाएगा। वहीं आपको बता दें कि स्थानांतरण के लिए जारी मार्गदर्शिका का शिक्षक संघ ने किया स्वागत। बिहार के लाखों शिक्षकों के स्थानांतरण की समस्या को देखते हुए शिक्षा विभाग की ओर से जारी की गई स्थानांतरण मार्गदर्शिका का टीएटी एसटीएटी उत्तीर्ण नियोजित शिक्षक संघ गोपगुट ने स्वागत किया है। इसे शिक्षक हित में सार्थक कदम बताते हुए इसे शिक्षकों के संघर्ष की जीत बताया है। संघ के प्रदेश प्रदेश अध्यक्ष मार्कंडे पाठक और प्रदेश प्रवक्ता अश्वनी पांडे ने बताया कि बिहार के लाखों शिक्षक वर्षों से ऐच्छिक स्थानांतरण की मांग कर रहे थे। ऐसे में शिक्षा विभाग के द्वारा जारी मार्गदर्शिका ऐच्छिक स्थानांतरण के मांग कह सकते हैं, ऐच्छिक स्थानांतरण के मांग को पूरा करती प्रतीत हो रही है, जिसका बिहार के लाखों शिक्षक तहे दिल से स्वागत करते हैं। हालांकि आगामी एक दिसंबर से ही यह ज्ञात होगा कि सॉफ्टवेयर में सॉफ्टवेयर में क्या-क्या व्यवस्था की गई है। फिलहाल बहुत कुछ अभी पर्दे के पीछे है। बता दें, स्कूलों में प्रार्थना, बिहार गीत और राष्ट्रगान के लिए लाउडस्पीकर का इस्तेमाल अनिवार्य किया गया है। कक्षा में छात्र छात्रा एक साथ बैठेंगे। प्रार्थना सभा में बच्चों का समाचार वाचन भी अनिवार्य किया गया है। आगामी एक दिसंबर से सभी सरकारी स्कूलों की टाइमिंग निर्धारित कर दी गई है। इसके लिए सीतामढ़ी जिले से भी कुछ बातें निकल कर आई है कि 2915 स्कूलों का संचालन जो है उस दिन वहां होगी और यह खास निर्देश वहां दिया गया है कि इसमें शिक्षक जो है लाउड स्पीकर से प्रार्थना कराएंगे। प्रार्थना, बिहार गीत आदि होगा। समान ज्ञान, समाचार वाचन एवं अन्य परिचर्चा भी कराई जाएगी असेंबली में। और वहीं विद्यालय से बाहर रहे बच्चों की पहचान को घर घर अब होगा सर्वे, यानी कि ये यह अभियान ये 15 नवंबर से ही शुरू है और 30 दिसंबर तक 2024 तक चलेगा। पटना जिले में चिन्हित बच्चों के हिसाब से उम्र साक्षेप के तहत कक्षाओं में नामांकन कराया जाएगा। संजय कुमार, जिला शिक्षा पदाधिकारी पटना का यह कहना है। आपको बता दें कि विधानसभा विधानसभा का घेराव करने का निर्णय लिया है उर्दू बांग्ला टीईटी शिक्षक संघ ने। बता दें कि उर्दू बांग्ला टीईटी प्रभावित उम्मीदवारों की एक बैठक बीते दिन शहीद खुदीराम बोस मुजफ्फरपुर में बोस प्रफुल्ल चौकी स्मारक स्थल मुजफ्फरपुर में हुई। मुजफ्फरपुर जिले से बड़ी संख्या में अभ्यर्थी इसमें शामिल हुए। बैठक में निर्णय लिया गया कि आगामी विधानसभा सत्र में विधानसभा का घेराव कर मुख्यमंत्री से इंसाफ मांग करेंगे। प्रभावित शिक्षक संघ के जिला अध्यक्ष सद्दाम हुसैन ने कहा कि मेरिट लिस्ट में नाम आने के बाद कुछ तकनीकी खामियों की वजह से हम लोगों को फेल कर हमारे रिजल्ट को अमान्य कर दिया गया। अब हमारी उम्र सीमा भी समाप्त हो रही है, वो एक बड़ी मांग है। वहीं सरकारी शिक्षकों के स्थानांतरण के लिए नई गाइडलाइन जारी, स्थानांतरण के इच्छुक शिक्षकों के लिए आवेदन संबंधी दिशा निर्देश भी जारी कर दिए गए हैं। इस शिक्षा कोष के माध्यम से बिहार के शिक्षक जो हैं अपना आवेदन कर सकते हैं। एक दिसंबर से प्रोफाइल के विवरण में त्रुटि हो तो डीओ से सुधार कराने की बात की गई है। शिक्षा विभाग की मार्गदर्शिका में बात सामने आई है। प्राथमिक शिक्षा निदेशक पंकज कुमार की ओर से शुक्रवार को नई मार्गदर्शिका जारी की गई है। विशेष समस्या से ग्रस्त शिक्षक शिक्षिका ही ऐच्छिक तबादले को कर सकेंगे आवेदन। यह एक अलग बात है, अलग आलाप है, इस पर हमने चर्चा पहले कर चुके हैं। इकहत्तर हजार सरकारी स्कूलों में पेयजल सुविधा की अब होगी जांच। जिलों से मांगी गई पेयजल की समस्या वाले विद्यालयों की सूची, सभी जिलों की रिपोर्ट तीन दिनों के अंदर मुख्यालय को मुहैया कराना है। बताना होगा पेयजल की समस्या कब से है और इसका क्या कारण है। छात्र छात्राओं को शुद्ध पेयजल की आपूर्ति प्राथमिकता को लेकर यह आदेश दी गई है। शिक्षकों के तबादले को सात श्रेणियों में बांटा गया है। आपने जाना है नई गाइडलाइन को, क्या है शिक्षा विभाग की मंशा, ये तो एक दिसंबर से पता चल जाएगा। तो यह थी आज की खास प्रमुख खबरें। फिलहाल आप हमारे चैनल को जरूर Subscribe कर लीजिएगा और जो भी और बातें हों वह कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिएगा, क्योंकि आपका कमेंट बॉक्स ही हमें समस्या बताती है और उस पर हम आवाज उठाने की कोशिश करते हैं। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए दीजिए इजाजत। जय हिंद।